नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand बोर्ड मैट्रिक इंटर टॉपरों को मिलेगा लैपटॉप व फोन। Jharkhand के दसवीं और बारहवीं के टॉपरों को पुरस्कार राशि के साथ साथ इस साल से लैपटॉप और स्मार्टफोन भी दिया जाएगा। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल, सीबीएसई और आईसीएसई में Jharkhand से टॉप थ्री में आने वाले सभी छात्र छात्राओं को निर्धारित राशि के अलावा लैपटॉप व स्मार्टफोन देकर सम्मानित किया जाएगा। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग इसकी तैयारी कर रहा है। इसका प्रस्ताव तैयार किया गया है और मुख्यमंत्री Hemant सोरेन की सहमति के लिए भेजा जा रहा है। सीएम की सहमति मिलने के साथ इसे कैबिनेट की स्वीकृति के लिए भेजा जाएगा। शिक्षा विभाग ने जैक से मैट्रिक और इंटरमीडिएट के तीनों संकायों के टॉप थ्री में आने वाले छात्र छात्राओं की सूची मांग ली है। वहीं सीबीएसई और आईसीएसई बोर्ड को पत्र लिखकर Jharkhand में उनके टॉप थ्री आने वाले छात्र छात्राओं की लिस्ट मांगी गई है। वायुसेना भर्ती के लिए सात नवंबर से करें ऑनलाइन आवेदन। अग्निपथ योजना के तहत आईएएफ से जुड़े पदों पर अविवाहित युवक युवतियों की बहाली के लिए भारतीय वायुसेना ने अधिसूचना जारी की है। इसके तहत उम्मीदवारों की होने वाली अग्निवायु सेवा परीक्षा के लिए आवेदन आमंत्रित किया गया है। आवेदन करने की तिथि सात से लेकर तेईस नवंबर 2022 तक निर्धारित है। उम्मीदवारों को संबंधित वेबसाइट पर ऑनलाइन आवेदन भरना है। ऑनलाइन पंजीकरण सात नवंबर को शुरू होगा और तेईस नवंबर 2022 को बंद हो जाएगा। केवल ऑनलाइन पंजीकृत आवेदन ही स्वीकृत किए जाएंगे। बता दें, 27 जून 2022 और 27 दिसंबर 2005 के बीच जन्म लेने वाले उम्मीदवार आवेदन करने के पात्र हैं। राष्ट्रपति लॉन्च करेंगी Hemant सरकार की चार नई योजनाएं। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने 15 नवंबर को Jharkhand राज्य स्थापना दिवस के अवसर पर राजधानी Ranchi के मोराबादी मैदान में आयोजित होने वाले मुख्य समारोह और राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के आगमन के सिलसिले में हो रही तैयारियों की समीक्षा की। मुख्यमंत्री ने वरीय अधिकारियों के साथ इस उच्च स्तरीय बैठक में समारोह के मिनट टू मिनट कार्यक्रम की जानकारी ली और अहम निर्देश दिए। उन्होंने कहा है कि सभी तैयारियां ससमय पूरी करनी चाहिए। मुख्यमंत्री ने राज्य स्थापना दिवस के अवसर पर आयोजित होने वाले मुख्य समारोह में नई योजनाओं और नीतियों की लॉन्चिंग तथा उद्घाटन और शिलान्यास किए जाने वाली योजनाओं के बारे में विस्तृत जानकारी ली। उन्होंने इस मौके पर लाभुकों के बीच परिसंपत्तियों के वितरण के बारे में भी अधिकारियों से जाना। cm Hemant का ऐलान, 11 नवंबर को उन्नीस सौ बत्तीस का खतियान व ओबीसी को 27 प्रतिशत आरक्षण देंगे। Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने शनिवार 5 नवंबर को रामगढ़ जिला में बड़ा ऐलान किया है। कार्यक्रम में मुख्यमंत्री ने कहा है कि 11 नवंबर को उनकी सरकार राज्य के लोगों को उन्नीस सौ बत्तीस का खतियान और अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी को 27 प्रतिशत आरक्षण की सौगात देगी।
मुख्यमंत्री ने रामगढ़ जिला के रजरप्पा स्टेडियम में कई योजनाओं का ऑनलाइन शिलान्यास व उद्घाटन भी किया। मुख्यमंत्री ने कहा है कि राज्य में महागठबंधन, Jharkhand मुक्ति मोर्चा, कांग्रेस, राष्ट्रीय जनता दल की सरकार 11 नवंबर को विशेष सत्र बुला रही है। इस सत्र में उन्नीस सौ बत्तीस का खतियान और ओबीसी को सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण देने संबंधी बिल को पास कराया जाएगा। माओवादियों के ब्लैक डे पर पुलिस अलर्ट। गुमला पुलिस ने भाकपा माओवादी के नक्सलियों की फिर से तलाश शुरू कर दी है। गुमला के पुलिस अधीक्षक डॉक्टर एहतेशाम वकारिब ने शनिवार को नक्सलियों के खिलाफ अभियान चलाया। इस अभियान में गुमला जिला पुलिस के अलावा सीआरपीएफ 218 बटालियन के अधिकारी व जवान भी शामिल थे। एसपी ने घोर नक्सल प्रभावित माने जाने वाले चैनपुर प्रखंड के कुकरुजा सिविल बामदा इलाके में अभियान चलाया। कई गांवों तक जाने के लिए सड़क नहीं थी। एसपी उन गांवों तक पहुंचने के लिए पैदल चले, बाइक से जंगलों का भ्रमण किया। हालांकि ऑपरेशन के दौरान पुलिस को कहीं भी नक्सली नहीं दिखे। कोडरमा, झुमरी तिलैया व डोमचांच में निकाय चुनाव का आरक्षण आवंटन तैयार। Jharkhand के कोडरमा जिला में नगर निकाय चुनाव की तिथियों का ऐलान अभी नहीं हुआ है, लेकिन चुनाव की तैयारियां तेज हो गई है। जिले के कोडरमा व डोमचांच नगर पंचायत और झुमरी तिलैया नगर परिषद क्षेत्र के सभी वार्डों में आरक्षण एवं आवंटन का प्रस्ताव तैयार कर लिया गया है। इस प्रस्ताव को सत्यापन और अनुमोदन के लिए राज्य निर्वाचन आयोग के पास भेजा गया है। इस बार बिना ओबीसी आरक्षण के चुनाव होंगे। ऐसे में कुछ सीटों पर समीकरण बदल गया है। जिला प्रशासन द्वारा वार्ड परिषद पद के लिए आरक्षण हेतु आयोग को भेजे गए प्रस्ताव के मुताबिक डोमचांच नगर पंचायत के वार्ड एक, दो, तीन और वार्ड चार अनारक्षित महिला वार्ड, वहीं वार्ड पाँच अनारक्षित अन्य, वार्ड छः अनारक्षित महिला, वार्ड सात अनारक्षित अन्य, वार्ड आठ अनारक्षित महिला, वार्ड नौ, दस, ग्यारह, तेरह और चौदह अनारक्षित अन्य की श्रेणी में रखे गए हैं। सरकार आपके द्वार कार्यक्रम पर रघुवर दास ने कसा तंज। भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रघुवर दास ने कहा है कि Jharkhand में अंधेर नगरी चौपट राजा वाली कहावत चरितार्थ हो रही है। एक ओर मुख्यमंत्री सरकारी खर्च पर सरकार आपके द्वार चलाने का ढोंग कर रहे हैं, वहीं दूसरी ओर लोगों को सरकारी दफ्तरों के चक्कर काटने के बाद भी योजनाओं का लाभ नहीं मिल पा रहा है। सरकार राजस्व कर्मचारियों की विभिन्न मांगों को लेकर चल रही हड़ताल को लेकर Hemant सरकार के उदासीन रवैया के कारण राज्य के छात्र व आम लोग भी परेशान हैं। Jharkhand में आयकर विभाग का 36 घंटे के छापा में एक पॉइंट दो छह करोड़ नकदी बरामद। करोड़ों की आयकर चोरी के मामले में शुक्रवार की सुबह से शुरू आयकर विभाग के छापे में शनिवार की शाम 36 घंटे के भीतर कुल एक करोड़ छब्बीस लाख रुपए नकदी व भारी मात्रा में बैंकिंग लेन देन का चल अचल संपत्ति आदि से संबंधित दस्तावेजों की बरामदगी हुई है। आयकर विभाग की टीम ने तीन राज्यों में सत्तर ठिकानों पर एक साथ छापेमारी शुरू की थी। बताया जा रहा है कि रविवार को भी कुछ और ठिकानों पर आयकर का छापा जारी रहेगा।
cm Hemant सोरेन का सोमवार को फैसला सुनाएगा सुप्रीम कोर्ट। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को लीज आवंटित करने और उनके भाई बसंत सोरेन के करीबियों द्वारा अवैध कमाई को सेल कंपनी में निवेश करने के खिलाफ याचिका सुनवाई योग्य है या नहीं, इस पर सुप्रीम कोर्ट सोमवार को फैसला सुनाएगा। सुप्रीम कोर्ट की चीफ जस्टिस यूयू ललित की अध्यक्षता वाली पीठ ने 17 अगस्त को हेमंत सोरेन और राज्य सरकार की अपील याचिका पर सुनवाई पूरी होने के बाद फैसला सुरक्षित रख लिया था। बता दें, प्रार्थी शिवशंकर शर्मा ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के खिलाफ गलत तरीके से खनन लीज आवंटित कराने और उनके करीबियों द्वारा सेल कंपनी में निवेश का आरोप लगाते हुए Jharkhand हाई कोर्ट में जनहित याचिका दाखिल की है। लोहरदगा में भारत जोड़ो यात्रा 6 नवंबर को। लोहरदगा में कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा 6 नवंबर को होगी। इसको लेकर प्रदेश कांग्रेस तैयारियां में जुटी हुई है। यह जानकारी प्रदेश कांग्रेस प्रवक्ता राजीव रंजन ने वार्ता में दी है। राजीव रंजन ने कहा है कि 6 नवंबर को लोहरदगा शंख नदी के समीप भगवान बिरसा मुंडा की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर भारत जोड़ो यात्रा का शुभारंभ किया जाएगा। देश की अखंडता को कायम रखने के लिए भारत जोड़ो यात्रा की शुरुआत देश में की गई है। बीसीसीएल समेत सभी कंपनियों को पचहत्तर प्रतिशत नौकरी स्थानीयों को देनी होगी। शिक्षा मंत्री, स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता तथा उत्पाद एवं मद्य निषेध विभाग के मंत्री जगरनाथ महतो ने कहा है कि कंपनियों को पचहत्तर फीसदी पदों पर स्थानीयों को नौकरी देनी होगी। राज्य सरकार ने इस संबंध में गजट प्रकाशित कर दिया है। कंपनी अगर इसका उल्लंघन करेगी तो जुर्माना के साथ अन्य कानूनी प्रावधान भी है। बीसीसीएल, हर्ल सहित सभी अन्य नियोजकों को नियोजन अधिनियम 2021 व नियमावली 2022 के अनुसार पचहत्तर प्रतिशत स्थानीय व विस्थापितों को रोजगार देने का निर्देश दिया गया है। मंत्री ने इस मामले में शनिवार को धनबाद सर्किट हाउस में डीसी समेत अन्य अधिकारियों की उपस्थिति में विभिन्न कंपनियों के प्रतिनिधियों के साथ बात की है। खरीद नहीं सकी तो ईडी आयकर की कार्रवाई से डराना चाह रही बीजेपी। महागठबंधन की सरकार को भाजपा शुरू से ही गिराने की कोशिश कर रही है। विधायकों की खरीद बिक्री की कोशिश की गई, इससे भी बात नहीं बनी तो अब केंद्र की भाजपा सरकार हमारे नेता एवं विधायकों के खिलाफ ईडी का इस्तेमाल कर रही है। इससे हम डरने वाले नहीं हैं। भाजपा को Jharkhand की जनता मुंह तोड़ जवाब देगी। यह बातें प्रदेश के शिक्षा मंत्री एवं वरिष्ठ झामुमो नेता जगरनाथ महतो ने कही। वह शनिवार को यहां रणधीर वर्मा चौक पर झामुमो के प्रदर्शन को संबोधित कर रहे थे। केंद्रीय एजेंसियों की कार्रवाई पर रोक लगाने की मांग को लेकर धरना। महागठबंधन के नेताओं ने जन समर्थन से चुनकर आई महागठबंधन की सरकार को अपदस्थ करने के प्रयास का आरोप केंद्रीय एजेंसियों पर लगाया है। केंद्रीय एजेंसियों द्वारा की जा रही कार्रवाई के विरुद्ध महागठबंधन के नेताओं ने खूंटी समाहरणालय के समक्ष एक दिवसीय धरना दिया, जिसके बाद एक प्रतिनिधिमंडल ने उपायुक्त शशि रंजन से मिलकर राज्यपाल के नाम एक ज्ञापन सौंपा।
ज्ञापन में कहा गया है कि दिसंबर 2019 में वर्तमान महागठबंधन सरकार अपार जन समर्थन के साथ सत्ता में आई। जनता भाजपा सरकार की नाकामियों, भ्रष्टाचार एवं कुशासन से उब चुकी थी। राज्य की जनता को इस नई सरकार से उम्मीदें हैं। अब विपक्ष गठबंधन की सरकार की अस्थिर करने के लिए केंद्रीय एजेंसियों यथा चुनाव आयोग, ईडी एवं आयकर विभाग आदि की गतिविधियों को बेवजह तेज कर सरकार को अपदस्थ करने की कोशिश में जुटा है। पशुधन में देसी उन्नत नस्ल को विकसित व बढ़ावा की जरूरत। बिरसा कृषि विश्वविद्यालय में दो दिवसीय पशुधन प्रसार नवाचार राष्ट्रीय सम्मेलन का समापन शनिवार को हुआ। समापन सत्र में बतौर मुख्य अतिथि पशुधन निदेशक डॉक्टर शशि प्रकाश झा मौजूद थे। अध्यक्षता कुलपति डॉक्टर ओंकारनाथ सिंह ने की। कुलपति ने कहा है कि वैज्ञानिकों को स्थानीय किसानों के मांग पर आधारित लाभकारी नस्ल का चयन कर लगातार देसी उन्नत नस्ल व तकनीकी को विकसित करने और इसे बढ़ावा देने की जरूरत है, ताकि किसान देसी उन्नत नस्ल व तकनीकी को आसानी से अपनाकर अपनी आय को बढ़ोतरी कर सके। डिजिटल शिक्षा पर शिक्षकों के लिए सत्र नौ से शुरू करेगा CBSE. Financial literacy and use of digital tools विषय से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी देश भर के शिक्षकों के साथ साझा करने के उद्देश्य से सीबीएसई एक सत्र का आयोजन नौ नवंबर से करने जा रहा है। डिजिटल शिक्षा की जागरूकता को ध्यान में रखते हुए सीबीएसई ने देश के अलग अलग राज्यों में कई केंद्र बनाए हैं, जहां यह सत्र ऑफलाइन होगा। इसमें भाग लेने के लिए शिक्षकों को सीबीएसई की वेबसाइट पर जाकर रजिस्ट्रेशन करना होगा। इसके लिए कोई शुल्क नहीं लिया जाएगा। Jharkhand के शिक्षक बिहार के स्कूलों में बनाए गए केंद्र में शामिल हो सकते हैं। दो घंटे के इस सत्र में एक सेंटर पर सौ शिक्षक भाग ले सकते हैं। प्रतिभागी शिक्षकों को प्रमाण पत्र से भी नवाजा जाएगा। Jharkhand हृदय चिकित्सा योजना के तहत एक सौ उनचालीस ऑपरेशन को चयनित। Jharkhand हृदय चिकित्सा योजना के तहत राज्य के हृदय रोगियों की मुफ्त चिकित्सा के लिए रिम्स में आयोजित स्क्रीनिंग कैंप के दूसरे दिन राज्य के ग्यारह जिलों से आए 612 मरीजों की स्क्रीनिंग की गई। कैंप में श्री सत्य साई अस्पताल गुजरात के चिकित्सकों की जांच में एक सौ उनचालीस मरीजों को ऑपरेशन के लिए चयनित किया गया। इन मरीजों को फिलहाल श्री सत्य साई अस्पताल राजकोट व अहमदाबाद के लिए रेफर कर दिया गया है, लेकिन ऑपरेशन कब होगा इसकी तिथि बाद में बताई जाएगी। इससे पहले शुक्रवार को राज्य के नौ जिलों के 530 मरीजों की स्क्रीनिंग की गई थी। पागल कुत्ते ने 24 घंटे के अंदर 40 लोगों को काटा। तोरपा शहरी क्षेत्र में एक पागल कुत्ते ने पिछले दो दिनों से आतंक मचा रखा है। 24 घंटे के अंदर पागल कुत्ते ने करीब 40 लोगों को काटकर जख्मी कर दिया। कुत्ता घूम घूम कर अलग अलग जगहों पर लोगों को निशाना बना रहा है। कुत्ता लोगों को देखते ही उन पर हमला कर जख्मी कर दे रहा है। वहीं काटने के बाद उस आदमी को छोड़कर आगे की ओर भाग जा रहा है। कुत्ते ने कई बुजुर्ग व मासूम बच्चों को भी काट कर लहुआ लुहान कर दिया। पूरे इलाके में दहशत का माहौल है। शनिवार को लाठी डंडे लेकर लोग कुत्ते को मारने के लिए दिन भर पीछा करते रहे, पर सफलता नहीं मिली।
Jharkhand में पाँच लाख हितचिंतक को संगठन से जोड़ेगा विहिप। विश्व हिंदू परिषद के 60 वर्ष पूरे होने के उपलक्ष्य में Jharkhand में संगठन पाँच लाख हितचिंतकों को जोड़ेगा। संगठन का हितचिंतक अभियान छह से शुरू होकर 20 नवंबर तक चलेगा। इसके तहत देश भर में एक करोड़ हितचिंतक जोड़े जाएंगे। यह बात विहिप पटना क्षेत्र के मंत्री वीरेंद्र विमल ने हरमू रोड स्थित कार्यालय में पत्रकारों से शनिवार को कही। उनके साथ प्रांत मंत्री डॉक्टर वीरेंद्र साहू भी मौजूद थे। पूर्वी क्षेत्र अंतर विश्वविद्यालय फुटबॉल टूर्नामेंट बीआईटी में ग्यारह से एसोसिएशन ऑफ इंडियन यूनिवर्सिटीज के पूर्वी क्षेत्र अंतर विश्वविद्यालय फुटबॉल टूर्नामेंट 2022-23 का आयोजन 11 से 19 नवंबर तक Ranchi में होगा। इसकी मेजबानी बीआईटी मेसरा करेगा। इस संबंध में शनिवार को बीआईटी मेसरा के छात्र मामलों के डीन डॉक्टर भास्कर कर्ण ने बताया है कि टूर्नामेंट में भागीदारी के लिए पूर्वी क्षेत्र के राज्यों के लगभग 200 विश्वविद्यालयों को आमंत्रण भेजा गया था, जिसमें चौंसठ ने अपने भागीदारी सुनिश्चित की है। उन्होंने बताया है कि बीआईटी मेसरा के डीम्ड यूनिवर्सिटी बनने के बाद तीसरी बार इस टूर्नामेंट की मेजबानी मिली है। विद्यार्थियों को स्कूल किट के लिए राशि जारी। समग्र शिक्षा अभियान के तहत सरकारी स्कूलों में अध्ययनरत विद्यार्थियों को जल्द स्कूल किट मिलेगा। इसके लिए अट्ठाईस पॉइंट चार एक करोड़ रुपए निर्गत किया गया है। यह राशि जिलों को उपलब्ध करा दी गई है। सभी जिलों को निर्देश दिया गया है कि पहली से आठवीं कक्षा तक के विद्यार्थियों को जल्द स्कूल किट उपलब्ध कराए। साथ ही इस संबंध में उपयोगिता प्रमाण पत्र विभाग को दे। इस योजना से लगभग अस्सी हजार विद्यार्थी लाभान्वित होंगे। बता दें, भेजी गई राशि में से छात्रों को पेन, पेंसिल, रबर, कटर तथा इंस्ट्रूमेंट बॉक्स उपलब्ध कराए जाने का निर्देश है। मासूम बच्चे को लोहे के रॉड से दागने वाले मां बेटे गिरफ्तार। बारह वर्षीय आदिवासी बच्चे के साथ अमानवीय व्यवहार करने वाले मां बेटे को अरगोड़ा पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। दोनों की प्रताड़ना से तंग आकर बारह वर्षीय मासूम किसी तरह भागने में सफल हो गया था, जिसके बाद उसे चाइल्ड लाइन में रखा गया। मामला सामने आने के बाद मासूम के पिता जगलाल के द्वारा अरगोड़ा थाना में प्राथमिकी दर्ज कराई गई थी। पुलिस ने अपनी जांच में यह सत्य पाया कि मां भारती और आशीष साहू के साथ साथ एक अन्य व्यक्ति के द्वारा मासूम बच्चे के साथ मारपीट की जाती थी। महाराष्ट्र की तर्ज पर Jharkhand में भाजपा की सरकार चाहते हैं बाबूलाल। भाजपा विधायक दल के नेता और पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी के बयान ने Jharkhand में सियासी तूफान ला दिया है। बाबूलाल मरांडी के बयान पर अब Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने तीखी प्रतिक्रिया व्यक्त की है। जेएमएम लीडर सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि बाबूलाल मरांडी के बयान से स्पष्ट है कि भाजपा Jharkhand में जनता द्वारा चुनी गई सरकार को अस्थिर कर कुर्सी पर काबिज होना चाहती है। झामुमो नेता सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि भारतीय जनता पार्टी और केंद्र की सरकार संवैधानिक संस्थानों का दुरुपयोग कर महाराष्ट्र की तर्ज पर Jharkhand में ईडी, सीबीआई का डर दिखाकर भाजपा की सरकार बनाने की कोशिश कर रही है।
Jharkhand में 2024 तक उलगुलान रखने का ऐलान। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को ईडी समन से आक्रोशित यूपीए शनिवार को पूरे Jharkhand में शक्ति प्रदर्शन किया। Jharkhand के सत्ताधारी दलों के महागठबंधन ने राज्यव्यापी धरना प्रदर्शन कर 2024 के लोकसभा और विधानसभा चुनाव तक भाजपा के खिलाफ उलगुलान जारी रखने का ऐलान कर दिया। महागठबंधन का धरना प्रदर्शन Ranchi के जाकिर हुसैन पार्क के पास हुआ। धरना के बाद रांची डीसी के माध्यम से राज्यपाल को ज्ञापन सौंपकर केंद्रीय एजेंसियों का दुरुपयोग रोकने की मांग की गई है। पलामू में राष्ट्रीय लोक अदालत 12 को राष्ट्रीय लोक अदालत 12 नवंबर को सफल बनाने को लेकर प्रधान जिला एवं सत्र न्यायाधीश सह जिला विधिक सेवा प्राधिकार के अध्यक्ष प्रदीप कुमार चौबे के निर्देशानुसार जिला विधिक सेवा प्राधिकार के सचिव अर्पित श्रीवास्तव ने शनिवार को विभिन्न विभागों के अधिकारियों के साथ बैठक की। उन्होंने विभागीय पदाधिकारियों को निर्देश दिया है कि वे अपने विभाग से संबंधित लंबित वादों की सूची तैयार करें। उन्होंने कहा कि राष्ट्रीय लोक अदालत में अधिक से अधिक वादों के निष्पादन के संबंध में उन्होंने कई दिशा निर्देश अधिकारियों को दिए। उन्होंने कहा कि राष्ट्रीय लोक अदालत में अधिक से अधिक मामलों के निपटारे करने की आवश्यकता है। आठ नवंबर को Jharkhand में चंद्र ग्रहण। साल का आखिरी चंद्र ग्रहण कार्तिक पूर्णिमा के दिन आठ नवंबर को लग रहा है। इस दिन पूरे Jharkhand में चंद्र ग्रहण की स्थिति बनेगी। Ranchi और हजारीबाग में कुछ समय के लिए इस खगोलीय घटना को देखा जा सकता है। यह जानकारी पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता स्थित खगोल विज्ञान केंद्र ने दी है। बता दें, खगोल विज्ञान केंद्र कोलकाता ने शनिवार को बताया है कि Ranchi में नौ मिनट तो हजारीबाग में दस मिनट तक लोग चंद्र ग्रहण को देख सकते हैं। केंद्र की ओर से बताया गया है कि आंशिक चंद्र ग्रहण दोपहर दो बजकर उनचालीस मिनट से तीन बजकर छियालीस मिनट तक पूर्ण चंद्र ग्रहण घटित होगा। बता दें, Ranchi में आठ नवंबर को शाम पाँच बजकर तीन मिनट पर चंद्र उदय होगा, जबकि हजारीबाग में चंद्र उदय का समय पाँच बजकर दो मिनट पर बताया गया है। इस तरह Ranchi में नौ मिनट तक और हजारीबाग में दस मिनट तक पूर्ण चंद्र ग्रहण देखा जा सकता है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.